हेलो नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों आप देख रहे हैं आफी का अपना प्यारे वीद पीसी येट्यूब चेनल और मैं आपका साथ ही आपका दोस्ते प्रीतम प्यारे दोस्तों प्रिवार पहचान पत्र यानि फैमली आइडी डेटा वेरिफिकेशन से समदी बड़ी देटा ही है उसके बारे में देते हैं आपको समपूर जानकारी तो दोस्तों आपको तो पता ही है कि प्रिवार पहचान पत्र यानि फैमली आइडी में अनेक परकार का जो डेटा है उसकी वेरिफिकेशन चलती रहती है और आपके डेटा को सत्यापिते किया जाता है अगर आपकी family ID में आपकी information verify नहीं है तो आपको योजनाव का लाब मिलने में प्रेसानी आ जाती है तो दोस्तो इसी से समझे एक portal हरियन सरकारनी बना रखा है एक site बना रखी है जिस site के माध्यम से आप अपना data verify कर सकते हैं या करवा सकते हैं तो दोस्तो चलिए उस portal पर हम आपको ले चलते हैं दोस्तो website का link यहाँ पर आप देख सकते हैं hrygeneralverify.hppa.in की website पर आपको आना है दोस्तो इस website का जो direct link है वो भी मापको इस video के description box में दे दूँगा जिस पर click करके आप सीधी इस page पर आ जाएंगे दोस्तो यहाँ पर आने की बाद आपको three dots पर जाना है और इसे desktop site में open कर लेना है तकि जो window है वो आपको computer और laptop जैसी दिखने लगे और आपको इसे use करने में आसानी हो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने नीचे एक option आपको दिया गया है online verification और इसके नीचे आपको click here to add request का option दिया गया है इस option पर जैसे ही आप click करेंगे आपके सामने इस परकार का एक option open हो जाएगा यहाँ पर जब आप click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आपके सामने list open हो जाएगी शुरुआत में इस portal पर जो option आया था वो DOB verification का आया था यानि आप अपनी date of birth यहाँ से verify करवा सकते हैं request डालके इसके अलावाद दोस्तों दूसरा जो option आया वोटर ID verification का यानि अगर आपकी family ID में आपका वोटर काड एड नहीं है तो यहाँ पर इस option के मात्यम से आप एड कर सकते हैं उसे verify करवा सकते हैं इसके लावा दोस्तों बाद में जो option अब एड हुए हैं वो हुए हैं विड़ो विड़ो और वेरिफिकेशन और डिवोर्स वेरिफिकेशन ये option दोस्तों पहले हो चुके हैं लगबग इन्हें एड हुए महिना या 20 दिन के आज पास हो गया होगा इसके लावा दोस्तों जो नीचे वाला option है रिलेशन वेरिफिकेशन ये option दोस्तों लगबग 4-5 दिन पहले ही इस portal पर add किया गया है अब दोस्तों इन में से जिस भी option की आपको जरूरत है उस option को यूज आप कर सकते हैं अगर आपकी date of birth verify नहीं हो रही है यानि दोस्तों आपको पता होगा अगर age verify नहीं होगी DOB verify नहीं होगी अगर अभी तक आपकी DOB verify नहीं होगी है इसके अलावा दोस्तों water card यहां से आप verify करवा सकते है और अगर आपको widower यानि विधूर pension बनवानी है यानि कि दोस्तों आपकी विधूर pension बननी है आपकी पतनी की मर्द क्यों हो गई है और आपकी pension अगर अभी तक नहीं बनी है तो इस option के माद्यम से आप अपनी widower option की verification कर सकते हैं request डाल सकते हैं इसके लावा दोस्तों divorce verification आप इस option के माद्यम से कर सकते हैं और relation verify इस option के माद्यम से आपे कर सकते हैं जो नय option add किया गया है तो दोस्तो यहाँ पर जितने भी परकार के option है उन्हें आप अलग अलग चीज़ो के लिए use कर सकते हैं और दोस्तो track request का जो option है इस option पर click करके जो request आपने लगाई है उसका status यहाँ से आप चायके कर सकते हैं लेकिन दोस्तो यहाँ से आप केवल फिलहाल तीन जो option है उनका status ह कि आप चायके कर सकते हैं इसके लावा दोस्तो जो publication वाला option है इस पर click करके आपे PDF डाउनलोड कर सकते हैं जिस PDF के माध्यम से आपको पता चल जाएगा कि आप किस option को किस परकार यूज़ कर सकते हैं यानि कौन सी request आपको किस परकार डालनी है जो complete information इस PDF के अंदर आपको दे हुई है तो दोस्तो यहां से आपे verification कर सकते हैं प्रिवार पहचान पतर से समन्दित जिस भी option के आपको जरूरत है यानि जो भी detail आपको verify यहां से करनी है वो आपे कर सकते हैं साइट का link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा तो धन्यवाद दोस्तो यहीं जानकारी आपको देनी थी कि प्रिवार पहचान पतर का जो verification portal है उस पर एक update आचकी है उस पर नया option add हो गया है और कुछ पुराने option भी इसके अंदर है कुछ जो option है उससे समदी तो मैंने पहले ही आपको जानकारी दे दी थी लेकिन कुछ जो option है उनके बारी में जानकारी नहीं दी टी उनके बारे में भी मैंने आपको आज़ जानकारी दे दी है तो देन्यवाद दोस्तों और आपको वीडियो में कोई कमें लगी हो तो इसके लिए मैं दिल से माफिक चाहता हूँ आगे से आपको और भी अच्छी और पहेतरीनी वीडियो देखने के लिए मिल जाएगी दोस्तों करें आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, सेर करना, चैनल को सब्सक्राइब परकें, गंटी के बटन को दबा लेना, तकि जो भी मैं वीडियो डालूं, उसका मैसीज या नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाए, हर वीडियो को आप देख पाए, कोई भी नहीं और अच्छी जानकरी आपसे मिस नहीं हो, जो दनिवाद दोस्तों, जेंज बार्त, जे हरियाना, जे जवान, जेक्सन धनिवाद मेरी प्यारे दोस्तों